हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चमचम। आज मैं आपको बहुत ही सरल तरीका बताऊंगी चमचम बनाने का, एकदम हलवाई जैसी बनेंगी। आप 1लीटर दूध में काफ़ी सारी चमचम बनाकर तैयार कर सकते हो। वीडियो अंत तक देखिएगा जिससे सारी ट्रिक आपको पता चल सके। तो चलिए चमचम बनाना शुरू करते हैं। हलवाई जैसी चमचम बनाने के लिए हमें 1लीटर दूध और जिस बर्तन में हम दूध गर्म करेंगे उसमें पहले से 2 चम्मच पानी डाल लें और उसके बाद उसमें दूध डालना है। दूध मैंने लिया है 4 कप, यानी कि 1 लीटर। चमचम के लिए हम जितना दूध यूज करते हैं उतनी ही चमचम बनेंगी। जैसे कि हमने यहाँ 1 लीटर दूध लिया है तो 1 किलो चमचम बनकर तैयार हो जाएंगी। हमें इस दूध को अच्छे से उबालना है। जब यह उबल जाए तो गैस को बंद कर देना है और इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही ठंडा होने देना है। इसको फाड़ कर छेना बनाना है, पर हमारे घर में जो दूध आता है आज मैं उसी की चमचम बना रही हूँ। तो हमारे भैंस का दूध आता है, इसमें थोड़ा फैट ज़्यादा आता है तो इसे थोड़ा चम्मच से हिला देंगे जिससे इसके ऊपर मलाई ना पड़े। मलाई पड़ जाती है तो वो टाइट हो जाता है, टाइट होने पर छेना में गांठें सी नज़र आती हैं, इसलिए एक बार बीच में इसको चम्मच से चला दें और दूध में उबाल ना आए जब तक इसको उबालना है। एक उबाल आने पे ही हम इसको बंद कर देंगे। दूध में उबाल आ गया है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसे हम थोड़ा ठंडा करके फाड़ेंगे। जब तक हम एक कप में 2 कप विनेगर लेंगे या फिर 2 चम्मच नींबू का रस या फिर पनीर मसाला भी आता है, इनमें से आप कोई भी ले सकते हो जो आपके पास हो। मैं यहाँ पर वाइट विनेगर की 2 चम्मच ले रही हूँ। इस कप को पानी से भर देंगे क्योंकि दूध को एक बार में ही झटका ना लगे, इसलिए पानी मिलाते हैं। विनेगर का पानी डालने से पहले चेक कर लें कि हमारा दूध ठंडा हुआ है या नहीं, या कहीं ज़्यादा ठंडा तो नहीं हो गया है। या तो आप उंगली डालकर देख लें या वैसे ही चेक कर लें। उंगली को गरम गरम लगे जैसे ही हमारी उंगली सहन कर सके इतना गरम होना चाहिए। अब हम विनेगर वाला पानी धीरे-धीरे दूध में डालेंगे और लगातार ऐसे ही धीरे-धीरे चलाते रहना है। आपको लग रहा होगा कि मैं तेज़-तेज़ चला रही हूँ, परंतु मैं बिल्कुल धीरे-धीरे चला रही हूँ।
तब तक विनेगर का पानी डालना है जब तक कि हमारा दूध बिल्कुल अच्छे से फट ना जाए। अच्छे से फट चुका है। इसको चेक करने का क्या तरीका है कि जब दूध फट जाए तो दूध को ऐसे ही छोड़ दें और विनेगर का जो पानी बच जाए उसे रख लें और डालने की ज़रूरत नहीं है। और पाँच मिनट बाद दूध ऐसा हो जाएगा, छेना नीचे बैठ जाएगा और पानी ऊपर आ जाएगा। इसका मतलब दूध अच्छे से फट चुका है। यह सॉफ्ट पनीर बनकर तैयार होगा। जब तीन से चार मिनट बाद ऐसा कपड़ा लेना है। कोई भी दुपट्टा ले सकते हो, मलमल का कपड़ा कुछ भी ले सकते हो। पनीर को छानने के लिए हमें लेना है। मैंने इस कपड़े में डाल दिया है और छान लिया है। दूध अच्छे से फट गया है तो हम इसे इस तरह से हाथ से निचोड़ लेंगे अच्छे से। जो ये पनीर है, छेना है, अच्छे से फटा होता है तो वो कपड़े में भी नहीं चिपकता है। हाथ से दबाकर इसका एक्स्ट्रा पानी है उसको निकाल देंगे। और जो ये पनीर वाला पानी है, इसे आप आटा लगाने के लिए, कोई कढ़ी बनाने के लिए या फिर पौधों में डालने के लिए काम में ले सकते हैं। इसको फेंकना नहीं होता है, ये बहुत ही पौष्टिक होता है। छेना में सादा पानी डालकर इसे धो लेंगे, जिससे विनेगर की खुशबू निकल जाएगी और हाथ से दबा दबा कर सारा पानी निकाल देंगे। छेना को कपड़े से किसी थाली में निकालेंगे। आप देखिए, हमारे कपड़े में छेना बिल्कुल भी नहीं चिपका है। यह दूध अच्छे से फट चुका है। अच्छे से नहीं फटा होता तो दूध काफ़ी गर्म होता तो कपड़े में चिपक जाता। इस छेना को एक मिनट के लिए रगड़ रगड़ कर अच्छे से मसलना है ताकि यह एकदम स्मूथ और मक्खन की तरह क्रीमी हो जाए। इस तरह से एक मिनट रगड़ देंगे। हमने छेना को अच्छे से मसल लिया है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग सोडा नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर ही डालना है। बेकिंग पाउडर को एक्टिवेट करने के लिए आधा चम्मच पानी डालेंगे और अब इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब बाइंडिंग के लिए डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, या आप फिर मैदा भी डाल सकते हो। दोनों में से आप कुछ भी डाल सकते हो। कॉर्नफ्लोर ज़्यादा अच्छा होता है। अच्छे से मिक्स करेंगे और छोटी सी बोल तोड़ेंगे। आप रसगुल्ला बना सकते हो या चाहे चमचम बना सकते हो। अगर आप कलर डालना चाहें तो इसमें एक चुटकी कलर डालकर मिक्स कर दें और बॉल तोड़कर चमचम रसगुल्ला बना लें। जो कलर डाला है उस कलर की बन जाएंगी। हम चमचम बाज़ार से छोटे पीस तोड़कर बना रहे हैं। घर पर बनाने का यही फ़ायदा होता है। आप अपने पसंद के अनुसार छोटी बड़ी बना सकते हैं। मैंने इनको चमचम की शेप दी है। आप देख रहे हैं, पहले हमने इसे गोल किया और अब इसको चमचम की शेप दे रही हूँ। गोल के बाद ऐसे लंबा कर दिया है। अच्छे से हथेली से ऐसे मैश करना है, फिर गोल करना है और फिर इस तरह से लंबा किया है। चमचम की शेप आ गई है। इस तरह से हमने सभी को चमचम की शेप में बना लिया है। अब हम एक चौड़ी और ऊंची कढ़ाई लेंगे, इसमें हम चाशनी बनाएंगे। इस तरह का बर्तन लेना है जो चौड़ा और किनारे ऊंचे हों, जिससे चमचम गोल और परफेक्ट बनेंगे। मैंने कढ़ाई में एक किलो चीनी डाली है। जितना दूध है उतनी ही चीनी डालते हैं और चीनी का आधा पानी डालते हैं। अब इसकी चाशनी बनानी है, इसको चलाते रहना है। चीनी नीचे जल सकती है ना चलाने पर। ये चाशनी थोड़ी गाढ़ी बनेगी, इसमें अच्छे से उबाल आने तक पकाएंगे। जब ये उबल जाए इसका मतलब हमारी चाशनी तैयार है। अब हम इसमें चमचम डालना शुरू करेंगे, परंतु पहले एक चमचम डालकर चेक करेंगे कि हमारी चमचम सही है या नहीं। इसको एक से दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट बाद इसे देखेंगे कि यह बिल्कुल सही है या फूली है या नहीं फूली है। अगर इसमें क्रैक आ जाए या ये फट जाए, इसका मतलब हमारी चमचम सही नहीं है। इसमें बाइंडिंग के लिए और हम थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, जैसे कि आधा चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। देख रहे हैं हमारी चमचम ना ही तो फटी है ना ही कोई क्रैक आया है और ये फूल भी गई है। इसका मतलब हमारी चमचम एकदम परफेक्ट है। इसलिए बाकी चमचम भी हम चाशनी में डाल सकते हैं। और हमने ये सारी चमचम एक एक करके डाल दी हैं। अब इनको हम दस मिनट तक ढककर पकने देंगे। इस ढक्कन से चाशनी बाहर गिर रही है, इस वजह से दूसरे ढक्कन से ढक देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। हमारी चमचम को पकते हुए दस मिनट हो गई हैं। अब ढक्कन हटा देंगे और आप देख रहे हैं हमारी चमचम फूल कर ऊपर आ गई हैं और काफ़ी बड़ी भी हो गई हैं और हमारी चाशनी भी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। इसलिए इसमें पानी डालेंगे। एक बड़ी चम्मच लेंगे और इस तरह से पानी को चाशनी के ऊपर हिलाएंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी चाशनी में मिक्स कर देंगे। आपने हलवाइयों को भी इस तरह से करछी हिलाते हुए देखा होगा।
गर्म पानी डालना है और इस तरह से घुमाते हुए डालना है और धीरे धीरे करके डालना है। जो उबाल चाशनी में आ रहा है वैसा ही उबाल आता रहे। एक साथ पानी डाल दिया तो उबाल बंद हो जाएगा और उबाल आने में समय लगेगा, जिससे हमारी चमचम सुकड़ सकती हैं और छोटी भी हो सकती हैं। इस तरह से पानी चाशनी के ऊपर घुमाकर धीरे धीरे डाल दिया है। हमारी चाशनी भी थोड़ी पतली हो गई है और हमारी चमचम अच्छे से फूले हुए हैं और झाग भी अच्छे आ रहे हैं। दस मिनट तो हमने उबाल दिया है और पाँच मिनट ऐसे ही खुले में उबलने देंगे और बीच बीच में पानी डालते रहेंगे। पानी डालने से चमचम और फूल जाती है। चमचम में जहाँ तक चाशनी नहीं पहुँची है, वहाँ भी पहुँच जाएगी और ये फूलते चले जाएँगे और इनका वज़न भी बढ़ता जाता है और जैसे जैसे इनका वज़न बढ़ता है, ये चाशनी के अंदर बैठते जाते हैं। आप इस तरह से चेक करें, चमचे में लें और चमचे में ये अस्सी परसेंट डूब रहा है, इसका मतलब हमारी चमचम अच्छे से पक चुके हैं। ये काफ़ी अच्छे से चाशनी में डूब चुके हैं। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इन्हें ऐसे ही एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। एक घंटा हो गया है, अब हम इन्हें निकालेंगे। बाउल के ऊपर चलनी रखेंगे, इसमें चमचम की एक्स्ट्रा चाशनी है उसको छान कर निकालेंगे। अगर आप इन्हें सॉफ्ट रखना चाहते हैं या कम मीठा रखना चाहते हैं तो जब हमने बीच बीच में पानी डाला था और ज़्यादा पानी डाल दें, जिससे चाशनी पतली हो जाएगी और चमचम कम मीठी हो जाएँगी। मैंने इन्हें चलनी में निकाल लिया है, एकदम सफ़ेद है। चलनी को थोड़ी देर तक ऐसे ही रहने देंगे, जिससे एक्स्ट्रा चाशनी भी निकल जाएगी। अब हम इन पर नारियल का बुरादा डालकर प्लेट में रखते जाएँगे। हमने सभी पर नारियल का बुरादा लगा दिया है। अब एक चमचम लेंगे। आप देखिए इसमें कितने अच्छे से रस भरा हुआ है, काफ़ी रस निकल रहा है। मैं एक चमचम काट कर भी दिखा देती हूँ आपको कि इसमें कैसी जाली बनी है। आप देख रहे हैं इसमें काफ़ी अच्छी जाली बनी है, चाशनी अंदर तक भरी हुई है। इसके अंदर आप मावे की फिलिंग भी भर सकते हैं। हम इन्हें ऐसे ही रखेंगे। हमारी चमचम बहुत ही अच्छी और फूली फूली एकदम मार्केट जैसी बनी है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी है। आप भी चमचम बनाइए और खाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।